Hello everyone, welcome in my channel. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे chapter 20 media the mainstay of democracy. इससे पहले कि चैप्टर की सारी वीडियोस और उनके सारे क्वेश्चन आंसर्स आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगी और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप वहां से भी जा कर के चेक कर सकते हैं। तो चलिए आज शुरू करते हैं। Media refers to various means of communication that help in communicating a large number of people at the same time. तो मीडिया का मतलब क्या होता है? Means of communication. Means of communication यानी कम्युनिकेट करने के लिए, कम्युनिकेट के लिए जो भी मीन्स को, जो भी साधन का हम यूज़ करते हैं वे सभी मीडिया कहलाते हैं। और मीडिया के द्वारा ही कई एक बड़ी, बहुत बड़ी लार्ज नंबर ऑफ पीपल को एक टाइम में कम्युनिकेट किया जा सकता है। Radio, television, cinema, newspaper, magazine और इंटरनेट, ये सभी क्या है? मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है, क्योंकि इन सभी के द्वारा जो है हम अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं। कोई भी न्यूज़ है कहीं से भी है वो हम इन्हीं के द्वारा प्राप्त करते हैं। Since they help in communicating messages to million of people at the same time, they are called mass media. क्योंकि इनके द्वारा क्या होता है कि मिलियंस ऑफ लोगों के बीच में कोई भी न्यूज़ जो है, कोई भी मैसेज जो है वो एक टाइम में तुरंत पहुंची जा सकती है, इसलिए इसे मास मीडिया का कहा जाता है। मास मीडिया मतलब कि बहुत बड़ी जनसंख्या के पास जब कोई चीज़ को पहुंचाया जाता है, कोई मैसेज को जो देश विदेश तक लोगों तक पहुंचाया जाए, उसे ही हम मास मीडिया यानी जनसंचार का माध्यम कहते हैं। Today it is difficult to imagine life without them. और आज के समय में इनके बिना लाइफ को इमेजिन करना बहुत ही डिफ़िकल्ट है। Interdependence of technology and media. अब देखते हैं टेक्नोलॉजी और मीडिया दोनों एक दूसरे पर कैसे इंटरडिपेंडेंस हैं, एक दूसरे पर निर्भर हैं। We live in fast changing time. हम एक बहुत तेज़ी से बदलते हुए समय में जी रहे हैं। Various developments in the field of communication technology since the end of 20th century have left a deep impact on us. 20th century के अंत से, 20th century जो था उसके लास्ट से हमें कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट देखने को मिले और इन सब का हमारे जीवन पर बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा। The latest technology help media to reach out to the masses. जो टेक्नोलॉजी का जो लेटेस्ट, मीडिया का जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वह अब क्या है, बहुत बड़ी जनसंख्या तक पहुंच चुका है। पहले देखिए मोबाइल नहीं होते थे, सिर्फ बहुत रेडियो वगैरह का यूज़ होता था न्यूज़ के लिए या न्यूज़पेपर का होता था। और अब देखिए हर किसी के घर में, हर किसी के पास लगभग जो है सो फ़ोन होते हैं, टीवी है, न्यूज़पेपर है, तो इन सब के द्वारा कोई भी मैसेज जो है तुरंत पहुंच जाता है। The impact of technology can be seen on the, जो इस टेक्नोलॉजी का जो प्रभाव है ये हम बिल बोर्ड्स पर, न्यूज़पेपर में, पीरियोडिक्स में, CD DVDs, television programme और फिल्मों वगैरह में भी देख सकते हैं।
क्योंकि देखिए टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप हुई कि पहले क्या था कि टेलीविज़न ही ले लीजिए कि टेलीविज़न में पहले एक दो चैनल आते थे, लेकिन आज के समय में देखिए इतने टीवी में इतने चैनल हैं, न्यूज़ के इतने चैनल हैं, तो मूवीज़ की हैं और फिर कार्टून्स के हैं, तो हर चीज़ में कि मतलब कि इतनी ज़्यादा है कि आप जितना ज़्यादा देख सकते हैं। तो इस तरह ये क्या है कि इसमें काफ़ी डेवलपमेंट अब हो चुका है। The print media has change tremendously. जो प्रिंट मीडिया है ये बड़ा ही काफ़ी मतलब कि तेज़ी से चेंज हुआ है। In earlier times raised and carved design seal were pressed on wet clay or wax for printing marks to close agreement, record transactions and authorised documents. तो पहले के समय में क्या होता था, जब कोई भी एग्रीमेंट होता था या कोई रिकॉर्ड ट्रांजेक्शन है या कोई ऑथराइज्ड डॉक्यूमेंट्स है, तो उस पर जब हमें कुछ सील करना होता था, प्रिंट करना होता था, तो क्या किया जाता था कि सील होते थे, यानी कि मोहर होते थे। जैसे आपने देखे होंगे अभी भी कई जगह यूज़ किए जाते हैं, मोहर मारने के लिए मोहर मारा जाता है, तो उस तरह के मोहर होते थे, उसमें कुछ डिज़ाइन बने होते थे या तो कुछ उभरे हुए कुछ लिखे हुए होते थे, तो उसको गीले जो वेट क्ले होता था या वैक्स होता था उसमें दबा करके उससे उस पर प्रेस किया जाता था, उससे मार्क हो जाता था उसमें। लेकिन अब इसका यूज़ नहीं होता है क्योंकि अब पेपर का आविष्कार हो चुका है। Chinese influence the development in the field of printing to a large extent. Chinese ने इसके प्रिंट के क्षेत्र में अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है, क्योंकि they invented paper, उन्होंने ही पेपर का आविष्कार किया। The hand copied and illustrated books by Buddhist monk gave it a further thrust. और जो हाथ से लिखे हुए, सबसे पहले जब पेपर का आविष्कार हुआ तो जो बुद्धिस्ट मॉन्क थे, बौद्ध धर्म के जो भिक्षु थे, उन्होंने हाथों से कई सारी कॉपीज़ लिखी और कई सारे बुक्स भी लिखे जिसमें चित्र वगैरह भी बने हुए थे, तो उससे भी इसको काफ़ी बढ़ावा मिला। The German printer Johannes Gutenberg is credited with the invention of the first printing machine with a type mould. जो सबसे पहले प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार किया वो कौन थे? जर्मन के थे, जोहान्स गुटेनबर्ग थे, जिन्होंने सबसे पहले प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार किया जिसमें कि टाइप करके लिखा जाता था। Gutenberg brought out the first printed Bible in the mid 15th century. सबसे पहले गुटेनबर्ग ने 15th century के मिड में सबसे पहले जो प्रिंट किया वो बुक थी Bible. Today computers control the printing process where materials to be printed are fed into the memory of printing machine to print newspaper, magazine and books. और आज के समय में जो ये प्रिंटिंग का प्रोसेस होता है इसे अब कंप्यूटर कंट्रोल करता है। क्या किया जाता है कि कंप्यूटर की मेमोरी में जो कुछ भी प्रिंट करना है उसे फीड कर दिया जाता है, उसके बाद उसे ऑन कर दिया जाता है, उसके बाद कंप्यूटर ही अपने आप ऑपरेट करके और सब चीज़ प्रिंट करता चला जाता है। जैसे न्यूज़पेपर प्रिंट करना है तो एक बार कंप्यूटर की मेमोरी में फीड करके डाल दिया कि ये चीज़ प्रिंट करना है और इसके 10 कॉपी 20 कॉपी प्रिंट करने हैं, तो वो अपने आप ऑटोमेटिक प्रिंट करते रहता है। या मैगज़ीन है या बुक है, तो इस तरह से अब जो है ये कंप्यूटर कंट्रोल करता है। In electronic In electronic media television is very important for a number of reasons. और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में टेलीविज़न एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो गया है और इसके कई सारे कारण हैं। The amount of time that many people spend watching it, यानी कि लोग अपने खाली समय को भी टीवी देख करके स्पेंड करते हैं। Its ability to bring together a sense of national identity, और इसी क्या होता है कि राष्ट्रीय पहचान की भावना को एक साथ लाने की भी इसमें क्षमता है। Its powerful role as a source of information about various aspects of life, और इसकी जीवन के भी विभिन्न पहलुओं में अलग अलग एस्पेक्ट्स में भी इसके जानकारी प्राप्त करने के लिए जो है काफ़ी एक बहुत ही अच्छा सोर्स है। In present time it is a prime source of for the public to know about the current affair, sports and games, progress of war, political situation in a country etcetera. और आज के समय में लोगों के लिए करंट अफेयर्स के लिए, यानी करंट अफेयर्स के बारे में जानने के लिए, स्पोर्ट्स के बारे में, गेम्स के बारे में और किसी भी वार का जो क्या प्रोग्रेस हो रहा है, पॉलिटिकल सिचुएशन क्या है किसी भी कंट्री की, ये सब जानने के लिए ये प्राइम सोर्स बन गया टेलीविज़न। क्योंकि टेलीविज़न के द्वारा हम तुरंत कहीं की भी न्यूज़ को प्राप्त कर पाते हैं, क्योंकि न्यूज़पेपर क्या है नेक्स्ट डे प्रिंट होके आएगा तब, लेकिन टेलीविज़न पे तो तुरंत न्यूज़ आ जाती है। Thus it has a great impact on the public perception and opinion. और इस प्रकार से ये इसका लोगों के जीवन पर और लोगों की सोच पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है इसका। Cable and satellite network has improved the connectivity in rural, mountainous and urban areas. जो केबल की तारें बिछाई गई, सैटेलाइट नेटवर्क यूज़ की जा इम्प्रूव किया है अपने आप में, तो इससे क्या हुआ कि रूरल एरिया में, गांव के एरिया में भी, दूर दूर के एरिया में, पहाड़ी एरिया में और शहरी एरिया, सब जगह को एक नेटवर्क में जोड़ दिया है। अब हर जगह क्या है कि टेलीविज़न के द्वारा, मोबाइल के द्वारा लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाती है। Thus communication technology has successfully ended narrow casting limited to a country and gone across international boundaries to create a global culture. तो इस प्रकार से कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी ने इसमें सफलता पाई है कि इसमें नैरो कास्टिंग में, यानी कि अब वह एक लिमिटेड एरिया में नहीं रह गया, वह सिर्फ अपने देश तक सीमित नहीं रह गया, बल्कि उसने इंटरनेशनल बाउंड्रीज़ को भी क्रॉस किया है और वह अपने देश से बाहर निकल के और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इंटरनेशनल स्तर पर तक की न्यूज़ को हम तक पहुंचाता है। तो इससे क्या होता है कि हमें घर बैठे ही सारी दुनिया की जानकारी, सारी दुनिया में कहाँ कब क्या हो रहा है इसकी जानकारी हमें मिलती है। तो इससे ये क्या होता है कि ये एक ग्लोबल कल्चर क्रिएट करता है। On one hand technology has improved the efficiency of media and on the other media updates us on the advances in technology, whether it is a new form of internet connection or diet pills. तो एक ही ओर जहाँ टेक्नोलॉजी ने अपने आप को इम्प्रूव किया है, उसमें मीडिया को इम्प्रूव किया है और काफ़ी डेवलपमेंट्स हो रही है, और साथ ही वह हमें इसकी डेवलपमेंट के और इसकी एडवांटेज के बारे में भी इंफॉर्मेशन देता है, और इसने इंटरनेट के नए फॉर्म को भी जनरेट किया है जिससे कि हमें और ज़्यादा अच्छे से न्यूज़ वगैरह मिल जाती है। For example, media uses digital technology to provide improved quality of sound and picture as well as influences our thinking. Example के लिए मीडिया अब क्या करती है, डिजिटल टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही है हम अपनी अच्छी क्वालिटी की साउंड पहुंचाने के लिए, अच्छी क्वालिटी की पिक्चर्स हम तक पहुंचाने के लिए, ताकि वो हमें सब चीज़ अच्छे से प्रोवाइड कर सके। इसके लिए अब वह डिजिटल टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही है। Moreover, media helps us to think on global level beyond the narrow boundaries of countries. और इस प्रकार से मीडिया हमारी हेल्प करती है ग्लोबल लेवल पर सोचने के लिए। अब हमें सिर्फ अपने देश के लेवल पर, अपने ही देश के अंदर, मतलब कि नैरो लेवल पर नहीं, यानी सीमित रह करके नहीं, बल्कि बड़े लेवल पर सोचने में हमें हेल्प करती है। But the media will have to take steps to control the misuse of means of mass communication to protect the public interest. लेकिन मीडिया को अब इसमें क्या है कि इसका बहुत मिसयूज़ भी होने लगा है मीन्स ऑफ मास कम्युनिकेशन का, तो इसको कंट्रोल करने के लिए भी अब कुछ स्टेप्स लेने चाहिए ताकि जिससे पब्लिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके। अब हमारा है role of media, role of money in media, यानी मीडिया में मनी का क्या रोल है। Look at the picture of a news room और studio of a television channel. Notice the expensive equipments, cameras, computers, light transmitters, recorders etcetera. इस पिक्चर को देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है, ये एक न्यूज़ रूम या फिर एक स्टूडियो, टेलीविज़न चैनल का एक स्टूडियो है। और यहाँ पर जो बहुत ही महंगे महंगे इक्विपमेंट्स हैं, बहुत ही महंगे महंगे सामान हैं, जैसे कि कैमरा है, कंप्यूटर्स है, लाइट ट्रांसमीटर्स है, रिकॉर्डर्स है। Beside the news reader, many people like director, editor, producer, cameraman, lightman and many other are involved in the process of telecasting the news to you. और इसके अलावा इसमें यहाँ पर कई सारे न्यूज़ रीडर्स हैं जो न्यूज़ पढ़ के सुनाते हैं, और कई सारे लोग हैं ऐसे जो डायरेक्टर हैं, एडिटर हैं, प्रोड्यूसर हैं, कैमरामैन है, लाइटमैन है, और ऐसे कई सारे लोग जो इस न्यूज़ को हम तक टेलीकास्ट करके प्रोसेस करते हैं, इसमें इन्वॉल्व रहते हैं। The studio requires constant upgradation of technology to provide quality service. जो स्टूडियो है इसमें हमेशा लगातार अपग्रेडेशन की ज़रूरत होती है टेक्नोलॉजी की, ताकि हमें एक क्वालिटी सर्विस प्रोवाइड करा सके। All these needs of A lot of investment, और इन सब में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है। इन्वेस्टमेंट यानी कि बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होती है हमेशा इसमें अपग्रेडेशन करने के लिए। Hence television channels and newspapers are owned और are supported by big business houses. तो इसलिए जो टेलीविज़न चैनल होते हैं या न्यूज़पेपर्स की होते हैं, ये सब या तो किसी एक बड़े बिजनेसमैन की होती है या फिर किसी बिजनेस हाउसेज द्वारा सपोर्ट किए जाते हैं। Media is a powerful tool in the hand of the rich. Rich लोगों के Media is a powerful tool in the hand of the rich, यानी कि मीडिया जो है ये अमीरों के हाथों का एक बहुत ही पावरफुल टूल है। They are in media to make money and propagate their class interest. और वे मीडिया में किस लिए हैं? वो मीडिया में पैसा बनाने कमाने के लिए और अपने हित का, अपने इंटरेस्ट का प्रचार करने के लिए हैं। जैसे कि अभी आपने देखा कि जो मीडिया में जितने भी टूल्स वगैरह यूज़ किए जा रहे हैं, बड़े बड़े इक्विपमेंट्स वगैरह हैं, तो उनमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है। और ज़्यादा पैसा किसके पास है? बड़े बड़े बिजनेसमैन के पास। तो वो इसमें जब पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो वो अपने हित का प्रचार तो करने के लिए करेंगे ही। तो the biggest source of income of is to advertise a wide range of product from skin creams to car. तो जो बहुत बहुत बड़ा मतलब कि सोर्स है इनकम का, वो मीडिया में क्या है? ये एडवर्टाइजमेंट है, जिसमें एक बहुत बड़े वाइड रेंज पर प्रोडक्ट्स का प्रचार किया जाता है, एडवर्टाइज किया जाता है, स्किन क्रीम से लेकर के कार तक का। The viewers is expose to a number of advertisement, each highlight and wonder of its products. और जो व्यूवर्स होते हैं, जो दर्शक होते हैं, जो हम लोग टीवी देख रहे होते हैं, टेलीविज़न देखते हैं, उनके सामने इस एडवर्टाइजमेंट को एक्सपोज किया जाता है, एडवर्टाइजमेंट दिखाया जाता है और हर एक प्रोडक्ट का अपना अपना हाईलाइट दिखाया जाता है, उसके बारे में उसकी अच्छे अच्छे फीचर्स बताए जाते हैं। A feature film of 2 hours duration is stretched to 4 hour as one advertisement is followed by another during frequent breaks. अगर आपको एक फीचर फिल्म देख रहे हैं यानी मूवी देख रहे हैं तो 2 घंटे की मूवी है तो उसको खींच करके 4 घंटे का कर दिया जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें बीच बीच में ब्रेक लगा करके और उसमें एडवर्टाइजमेंट दिखाए जाते हैं। The condition during a cricket match is similar where advertisements are squeezed in every over. और जो जब हम क्रिकेट मैच देख रहे होते हैं तो उसमें भी सेम कंडीशन होती है, हर एक ओवर के बाद एडवर्टाइजमेंट को डाल दिया जाता है, एडवर्टाइजमेंट दिखाया जाता है। Today, along with Indian business houses, many multinational companies also own a big share of Indian medias. आज के समय में इंडियन बिजनेस जो इंडियन बिजनेसमैन है जिन्होंने इनमें बहुत पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है। साथ ही साथ बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज़ भी हैं, यानी कि बाहर की कंपनीज़ भी है, वो भी अब क्या है इंडियन मीडिया में उन्होंने भी अपना शेयर ले रखा है, यानी कि इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखा है। The programs cut across national and cultural boundaries and expose the viewers to a wide spectrums. और इससे क्या है कि अब इसमें जो है एडवर्टाइजमेंट जो होते हैं वो सिर्फ नेशनल लेवल के ही नहीं, इंटरनेशनल लेवल के, जैसे कि जब जिसने इन्वेस्ट किए हैं तो वो भी चाहेगा कि उसका भी एडवर्टाइजमेंट दिखाया जाए। तो इस तरह से ये एक बहुत वाइड स्पेक्ट्रम, यानी कि सिर्फ नेशनल लेवल नहीं बल्कि कल्चरल बाउंड्रीज़ को तोड़ करके ये और इसका एरिया अब बहुत बड़ा हो चुका है और बहुत बड़े पैमाने पर अब इसमें मतलब कि सिर्फ देश इंटरनेशनल लेवल नहीं, इंटरनेशनल लेवल तक की चीज़ें एडवर्टाइजमेंट में दिखाई जाती हैं।